ओके, तो हमारा जो चैप्टर चल रहा है पुष्पी पादपों की anatomy की बात कर रहे हैं हम, यानी शारीरिकी की बात कर रहे हैं हम। उसी के अंदर हम उत्तकों को पढ़ रहे हैं और उत्तकों के अंदर हमने किस किस के बारे में विभज्योतक ऊतक की बात कर ली। अब ये जो हमारे पास चल रहा है वो कौन सा है? विभज्योतक ऊतक और स्थायी ऊतक। कौन सा है? स्थायी ऊतक। और स्थायी ऊतक के अंदर दो होते हैं, सरल ऊतक और जटिल ऊतक। तो सरल ऊतक हमने पढ़ लिए, जटिल ऊतक के अंदर हमने जाइलम पढ़ लिया, ठीक है। और अब हमारे पास आ रहा है फ्लोएम। बात को पहले समझना, क्योंकि अगर आपको ये बात समझ में नहीं आई तो फिर कुछ नहीं आया। जैसे हम ऊतक प्लांट प्लांट के अंदर जो anatomy के अकॉर्डिंग जो ऊतक है उन पर हम बात कर रहे हैं, तो ये दो प्रकार के होते हैं भाई। एक तो विभज्योतकी, गलत लिखा गया ना, विभज्योतकी, ठीक है। और एक आपका कौन सा था? स्थायी ऊतक। क्लियर। विभज्योतकी में भी आपने शीर्षस्थ विभज्योतकी, अंतर्वेशी विभज्योतकी, कौन कौन से पढ़े थे? अंतर्वेशी विभज्योतकी। और स्थायी ऊतकों की अगर हम बात करें तो हम इनको दो कैटेगरी में डिवाइड कर रहे हैं। किस किस में? एक तो सरल ऊतक और एक जटिल ऊतक। सरल ऊतकों की बात करें तो ये हमारे पास तीन थे, पेरेनकाइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेनकाइमा। कौन कौन से थे? पेरेनकाइमा, कोलेनकाइमा और स्क्लेरेनकाइमा। जटिल ऊतकों की हम बात करें तो जाइलम था और फ्लोएम था। जाइलम के अंदर हम बात करें तो इसके चार कोशिकाएं थी। एक तो हम बात करें वाहिनिकाएं, वाहिकाएं, जाइल जाइलम पेरेनकाइमा और जाइलम रेसे। क्लियर बात समझ में आ गई बात। अब हम बात कर रहे हैं फ्लोएम ऊतक की। किसकी बात कर रहे हैं? तो फ्लोएम की अगर हम बात करें तो वापस से आपको रिवाइज करवा रहा हूं। फ्लोएम ऊतक का जो मुख्य काम होता है ये करता क्या है? देखो जो फ्लोएम ऊतक है, फ्लोएम ऊतक है, इसका जो मुख्य काम होता है ये बने हुए फूड को, जो लीफ में जो फूड बन जाता है लीफ के अंदर बाय फोटोसिंथेसिस, लीफ के अंदर जो फूड बन जाता है बाय फोटोसिंथेसिस, उसको पौधे के विभिन्न भागों में विभिन्न भागों में ट्रांसपोर्ट करता है। क्लियर बात, ठीक है। और ये चार प्रकार का होता है अभी, अगर इसकी भी हम बात करें, एक तो ये होता है चालनी नलिका, क्लियर। एक है ये सहायक कोशिका, एक है ये फ्लोएम पेरेन्काइमा, एक है ये फ्लोएम रेशे, ठीक है। क्या हो गया, ठीक है। चालनी नलिकाएं, सहायक कोशिकाएं, फ्लोएम पेरेन्काइमा, फ्लोएम रेशे, चार हो गई। चलिए चालनी नलिका की अगर हम बात करें तो चालनी नलिकाएं क्या होती हैं, ओवरऑल हम बात कर लेते हैं, फिर आपको मैं रीड आउट करवा दूंगा, ओवरऑल सारी बात कर लेते हैं। चालनी नलिकाएं जो होती है ना, आपको दो तीन बातें इसके बारे में क्लियर कट आ जानी चाहिए। पहली बात तो ये है कि इनके अंदर केंद्रक नहीं होता, ठीक है। अच्छा, केंद्रक इनके अंदर नहीं होता है तो इनका काम कौन करता है? सहायक कोशिका का जो न्यूक्लियस है वो इन पर कंट्रोल रखता है। कौन? अब बात एक और समझ में आ गई कि ये चालनी नलिका की कोशिकाएं और इनके साथ ही ये सहायक कोशिकाएं। दूसरी बात, इसकी जो अंतर्भित्ति होती है वो ऐसे छिद्रित रहती है ऐसे, और एक प्लेट जैसी संरचना बनाती है। कैसी बनाती है? चालनी नलिकाओं में बात करें, ये लंबी होती है, नलिकाकार होती है। कैसी होती है? क्लियर आई बात समझ में?
न्यूक्लियस इनमें होता नहीं है, केंद्रक इनमें होता नहीं है, ठीक है। तो कॉमन से आपको इतनी बातें इसकी याद रखनी है। फिर आपके अगला प्रश्न आता है कि इनमें न्यूक्लियस नहीं होता तो इनका काम कौन कंट्रोल करता है, इन्हीं के पास कौन सी कोशिकाएं होती हैं, तो ये सहायक कोशिकाओं के साथ सटी रहती हैं। दूसरी अगर हम बात करें सहायक कोशिकाओं की, तो सहायक कोशिकाएं भी लंबी होती है। कैसी होती है? लंबी होती है। और सहायक कोशिकाओं के गर्त, ये गड्ढे ऐसे छोटे छोटे, चालनी कोशिकाओं के गर्त के साथ ऐसे जुड़े रहते हैं आपस में, ताकि ये इसका जो केंद्रक है, जो सहायक कोशिका का जो केंद्रक है, वो इसके अंदर कुछ पदार्थों को मेंटेन कर सके। इसके अलावा ये एक तरीके से चैनल हो गए फ्लो वाले, और इसका जो दाब है, किसका दाब? चालनी नलिकाओं के दाब का नियमन कौन कर लेगा? सहायक कोशिकाएं कर लेंगी। तो ये इसका काम हो गया। चालनी नलिकाओं के दाब का नियमन कौन कर लेती हैं? सहायक कोशिका, ठीक है। आ गई बात समझ। फ्लोएम पेरेन्काइमा की बात करें, अच्छा ये पेरेन्काइमेटस सेल होती हैं। पेरेन्काइमेटस का मतलब सेल वाल पतली होती है, ठीक है, और किसकी बनी होती है? सेलुलोज की। किसकी बनी होती है? सेलुलोज की। फ्लोएम पेरेन्काइमा की बात करें तो पेरेन्काइमेटस सेल होती है। ये कैसी होती हैं? पेरेन्काइमेटस। और इनका जो मुख्य काम होता है वो होता है फूड का स्टोरेज करना। क्या काम होता है? थर्ड जो होती है फ्लोएम रेशे, ये प्राथमिक प्राथमिक फ्लोएम में ये नहीं पाए जाते हैं, जबकि द्वितीयक फ्लोएम जो बनता है उनमें ये पाए जाते हैं, ठीक है, क्लियर। अच्छा एक और प्रश्न है कि एक बीजपत्री पादपों में फ्लोएम पेरेन्काइमा नहीं पाई जाती है, सिर्फ द्विबीजपत्री पादपों में पाई जाती है। और फ्लोएम रेशे जो होते हैं, फ्लोएम रेशों की अगर हम बात करें तो ये प्राथमिक फ्लोएम में नहीं पाए जाते, द्वितीयक फ्लोएम में पाए जाते हैं, ठीक है। ये जैसे रेजिन हो गया, म्यूसिलेज हो गया, इनका स्टोरेज करता है। क्लियर आई बात समझ। अब ये बात है कि इसकी जो सेल होती है वो कैसी होती है। इसकी जो सेल होती है वो स्क्लेरेड टाइप होती हैं, पेरेन्काइमा, कोलेनकाइमा और स्क्लेरेनकाइमा। तो स्क्लेरेनकाइमा जैसी इसकी कोशिकाएं होती है। अब स्क्लेरेनकाइमा का आपका जो पहले पढ़ा हुआ है ना, उसके सारे करेक्टर आप लिख दो। सेल वाल मोटी होती है, लिग्निन की बनी होती है, सिरों पर नुकली होती है, इनके अंदर केविटी कम होती है, आप सारे लिख देते हो उसमें। दूसरी बात, परिपक्व फ्लोएम तंतु जो होते हैं उनके अंदर क्या? प्रोटोप्लाज्म जो होता है वो एब्सेंट हो जाता है। क्या एब्सेंट हो जाता है? प्रोटोप्लाज्म। इतनी हमने बातें की। अब ओवरऑल आप इसको रीड आउट यदि करते हैं जटिल ऊतकों के अंदर, सहायक कोशिकाएं विशिष्ट पेरेन्काइमी कोशिकाएं हैं, ये चालनी नली के तत्वों से सटी रहती हैं। कलर दूसरा ले लेते हैं ना, चालनी नली नलिका, ठीक है, ये मिसप्रिंट हो गया। नलिका तत्व तथा सहचर कोशिकाएं, यानी चालनी नलिकाएं और सहचर कोशिकाएं आपस में गर्त के कारण आपस में जुड़ी रहती हैं, ठीक है। और आपका इसका इंपॉर्टेंट काम, सहचर कोशिकाएं चालनी नली के अंदर जो दाब होता है, जिसका ग्रेडियंट होता है दाब का, उसको मेंटेन करके रखती है। फ्लोएम पेरेन्काइमा की अगर आप बात करें तो सुंडी होती है, सिलेंडराकार कोशिकाएं होती हैं जिनमें सघन साइटोप्लाज्म तथा केंद्रक होता है। ध्यान रखना, केंद्रक किसमें नहीं होता? चालनी नलिका में। अच्छा, एक और बात, जिन कोशिकाओं के अंदर, जिन फ्लोएम कोशिकाओं के अंदर चालनी नलिकाएं सक्रिय बनती है उनको आप कहते हो प्रोटोफ्लोएम। क्या कहोगे? प्रोटोफ्लोएम। और जिनके अंदर चालनी नलिकाएं बड़ी बनती है उनको कहोगे मेटाफ्लोएम। क्या कहोगे? तो ये बात याद रखना, क्लियर। तो केंद्रक होता है, कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है, क्योंकि देखो नाम से ही पता चल रहा है आपको, पेरेन्काइमा है तो सेलुलोज की बनी होगी। इनके द्वारा कोशिकाओं के बीच प्लाज्मोडेस्मेटा भी रहते हैं। फ्लोएम पेरेन्काइमा खाद्य पदार्थों का स्टोरेज करती है, जैसे रेजिन है, लेटेक्स है, म्यूसिलेज है, ये मैंने आपको अभी अभी बताया। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो एक बीजपत्री पादपों में फ्लोएम पेरेन्काइमा नहीं होते हैं। ये क्वेश्चन हो गया कि क्यों एक बीजपत्री पादपों में फ्लोएम पेरेन्काइमा नहीं पाए जाते। इसका आंसर आप कल मेरे को दोगे, नोट कर लेना प्रश्न क्या है। फ्लोएम तंतु की अगर हम बात करें, अगर जब आप इसको उतारते हो ना, जब आप इसको उतारो तो इन टॉपिकों को अलग अलग कर लेना। फ्लोएम तंतु के बारे में ये डिटेल चल रही है, ये चल रही है। फ्लोएम तंतु की अगर हम बात करें तो ये कैसी होती है? स्क्लेरेन्काइमी, जैसा मैंने बताया। ये प्राय प्राथमिक फ्लोएम में नहीं पाए जाते हैं, क्लियर बात। लेकिन ये द्वितीयक फ्लोएम में रहते हैं। ये काफी लंबे अशाखित नुकीले, इनके सिरे सुई की तरह होते हैं। फ्लोएम तंतु कोशिका भित्ति काफी मोटी होती है। परिपक्वता आने पर इन तंतु में प्रोटोप्लाज्म समाप्त हो जाता है। रीजन, कारण ऐसा क्यों लिखा इसने कि परिपक्वता आने पर फ्लोएम तंतुओं का जो प्रोटोप्लाज्म है वो समाप्त हो जाएगा परिपक्वता आने पर, ऐसा क्यों लिखा?
डायरेक्ट भी लिख सकता था कि इनमें प्रोटोप्लाज्म नहीं पाया जाता, लेकिन लिखा क्या इसने, परिपक्वता आने पर इनमें प्रोटोप्लाज्म नहीं रहता। क्लियर? क्लास के बाद इसका आंसर आप दोगे, अभी मैं रोक नहीं सकता ज़्यादा देर, ठीक है। नोट करें इसको प्रश्न बना के, ठीक है, कि क्या बनाओगे आप कि पेरेनकाइमा तंतुओं में, परिपक्व पेरेनकाइमा तंतुओं में प्रोटोप्लाज्म समाप्त हो जाता है, कारण बताइए, ठीक है। और वे मृत हो जाते हैं। पटसन है, सन है तथा भांग जैसे पौधों में फ्लोएम तंतु बहुत आर्थिक महत्व वाले होते हैं। सबसे पहले बनने वाले फ्लोएम में सकरी चालनी नलिकाएं होती है, ऐसे फ्लोएम को आप कहते हो प्रोटोफ्लोएम। तथा बाद में बनने वाले फ्लोएम में बड़ी चालनी नलिका होती है, ऐसे फ्लोएम को आप कहते हो मेटा फ्लोएम। क्या कहते हो? ठीक है, प्रश्न बना के लिखें, प्रोटोफ्लोएम और मेटाफ्लोएम में क्या अंतर है। आगे हम बात करते हैं उत्तक तंत्र की। किसकी बात करते हैं? उत्तक तंत्र की, ठीक है। देखो इस चीज के समझो आप, हम उत्तकों की बात कर रहे हैं, अब उत्तक सिस्टम की बात करेंगे। बहुत सारे उत्तक मिलेंगे तभी तो अंग बनेंगे, तो उत्तक तंत्र की बात करते हैं। पौधों में उत्तक तंत्र की अगर हम बात करें तो पौधों में तीन प्रकार के उत्तक तंत्र ही होते हैं। नाम आपको याद रखना, अच्छे से याद रखना। पहला आपका है त्वची उत्तक या बाह्य त्वची उत्तक, बाह्य त्वची उत्तक। दूसरा भरण उत्तक और तीसरा संवहनी उत्तक। कौन कौन से? अगर आप त्वची उत्तक की बात करते हो तो इसमें दो चीजें आती है, रंध्र, एक तो आती है रंध्र, एक आते हैं रोम। समझ में आ गई बात? हम वापस से बात कर रहे हैं, उत्तक तंत्र पौधों में तीन प्रकार के होते हैं, बाह्य त्वची उत्तक, भरण उत्तक या और एक और संवहनी उत्तक। पहले अगर हम बात करें तो जो बाह्य त्वची उत्तक होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, मतलब इसमें दो पाए जाते हैं, एक तो रंध्र और एक रोम। क्लियर? आज के लिए हम सिर्फ रोम तक ही पढ़ेंगे, भरण उत्तक की हम बाद में बात करेंगे। पहले आप ये बात करो कि संवहन उत्तक कौन से होते हैं, जाइलम और फ्लोएम। अब बच गए जितने भी हैं ना पौधे में, सारे भरण उत्तक हैं, सारे भरण उत्तक में आ जाएंगे। पित्त है, मज्जा है, ठीक है, जो भी है इसके अंदर, मेसोफिल है, पर्ण मध्योतक वगैरह जो भी है वो सारे किस में आ जाएंगे, भरण उत्तकों में आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं बाह्य त्वची उत्तक।
सॉरी, भरण उत्तक। और भरण उत्तक को आप मौलिक उत्तक भी कह सकते हो। क्या कह सकते हो? मौलिक उत्तक। ठीक है, चीजें गिर रही हैं आज बार बार में, है ना। संवहनी उत्तक तंत्र, किसकी बात करेंगे? संवहनी उत्तक तंत्र की। ठीक है, बाह्य त्वचीय उत्तक की हम बात करें तो इसके अंदर कोशिकाओं के रूप में अगर जो बात करेंगे तो रंध्र आएंगे, और उपांग के रूप में बात करेंगे तो मूल रोम आएंगे। याद रखना, बाह्य त्वचीय उत्तक की बात कर रहे हैं, इसमें अगर कोशिकाओं की बात करें तो रंध्र पड़ेंगे, और इसमें उपांग के रूप में बात करें तो हम मूल पढ़ेंगे। बाह्य त्वचा पौधों के भागों के बाहरी त्वचा है। जैसे ये अगर हम बात करें, ये कोई प्लांट है और इसकी बाह्य त्वचा की बात कर रहे हैं तो कुछ इस प्रकार से ये रोम हो गया, ये रोम हो गया। तो ये सिंगल लेयर में होती है, न्यूक्लियस भी होता है इनके अंदर। और ध्यान रखना, जो रोम है वो एक ही कोशिका का बना होता है, अलग से कोशिका नहीं बनेगी। ठीक है, लेकिन प्ररोह भाग में जो रोम है वो बहुकोशिकीय हो सकते हैं, ये बात भी आपको याद रखनी। इसकी कोशिकाएं लंबी एक दूसरे से सटी हुई होती हैं और एक अखंड सतह बनाती हैं, लगातार ना टूटने वाली। बाह्य त्वचा प्राय एकल सतह वाली होती है, सिंगल लेयर वाली होगी ये। बाह्य त्वचा की कोशिकाओं में पेरेन्काइमा होती है, ये याद रखना, ये पेरेन्काइमेटस है, तो आप पेरेन्काइमेटस की जो पहचान है वो आप बोल सकते हो यहाँ पे, जिनमें बहुत कम साइटोप्लाज्म होता है और जो कोशिका भित्ति के साथ होता है। इसमें एक बड़ी रसदानी होती है। बाह्य त्वचा की सतह मो, अच्छा ये एक और याद रखनी, इसकी जो सतह होती है वो बाहर से एक मोम जैसे आवरण से ढकी रहती है, जिसको क्यूटिकल कहा जाता है। और ये जरूरी भी है, क्यूटिकल जो होता है वो ज्यादा जल की हानि को रोकता है, वाष्पोत्सर्जन को कम होने देता है। अगर क्यूटिकल नहीं हो तो प्लांट सारा पानी वाष्पोत्सर्जन के जरिए निकाल दे। और अगर हम डेजर्ट इलाके के यानी जीरोफाइटिक प्लांट की अगर हम बात करें तो इनमें क्यूटिकल बहुत मोटा होता है मरुद्भिद पादपों के अंदर, तो मोटी परत से ढकी रहती है, इन्हें क्यूटिकल कहते हैं। क्या कहते हैं? क्यूटिकल। प्रश्न लिखिए, बाह्य त्वचा क्यूटिकल के आवरण से क्यों ढकी रहती है? क्यूटिकल पानी की हानि को रोकती है तथा मूल में क्यूटिकल नहीं पाई जाती। हाँ, एक ध्यान रखना, मूल में क्यूटिकल नहीं होती। प्रश्न लिखिए, मूल में क्यूटिकल क्यों नहीं होती? मूल में क्यूटिकल क्यों नहीं पाई जाती? क्लियर? सामने देखिए, हम बाह्य त्वचीय उत्तक तंत्र के अंदर बात कर रहे हैं। हम बात करेंगे पहले रंध्र की। किसकी बात करेंगे? डायरेक्ट समझें इसको चित्र के जरिए। देखो यहां पर रंध्र दिखा रखे हैं। रंध्र जो होते हैं ना, आपको बाकायदा मैं प्रैक्टिकल करके दिखा दूंगा, चाहे कल ही कर लेना, नो प्रॉब्लम। हाँ, माइक्रोस्कोप ले आना और आपको मैं अंदर दिखा दूंगा कैसे होते हैं, ठीक है। इनको आप इंग्लिश में स्टोमेटा कहते हो। क्या कहते हो? स्टोमेटा। अब जो स्टोमेटा होता है उसका काम क्या होता है? गैसों का संवहन करना। किसका क्या काम होता है? गैसों का संवहन करना। अब स्टोमेटा के अंदर क्या क्या होता है? देखो ये जो स्टोमेटा दिखा रखा है ये द्विबीजपत्री पादपों का स्टोमेटा है, और ये जो डंबलाकार होता है, डंबलकार, डंबल्स जानते हो ना, बॉडी बिल्डिंग में जो यूज करते हैं, तो ये डंबल्स कार होता है ऐसे। ये एक बीजपत्री पादपों में पाया जाता है, ध्यान रखना। और सेम के आकार, सेम के बीज के आकार का होता है, वो द्विबीजपत्री पादपों में पाया जाता है। क्लियर। अब इसमें तीन चीजें इंपॉर्टेंट है। नंबर एक सहायक कोशिका, नंबर दो द्वार कोशिका, नंबर तीन रंध्र। द्वार कोशिका और नंबर तीन एक सहायक कोशिका। तीन चीजें इंपॉर्टेंट है। अब आप बोलोगे सहायक कोशिकाएं कहां से आई? ये बाह्य त्वचीय कोशिकाएं हैं, वही किसी विशिष्ट कार्य के लिए बदल गए और वही सहायक कोशिकाएं बन गई। यहां पर ये द्वार कोशिकाएं हैं और बीच में रंध्र है। इन द्वार कोशिकाओं के अंदर ये क्लोरोप्लास्ट भी लगे हुए हैं। अब द्वार कोशिका जो होती है उसके अंदर कुछ इस प्रकार से होता है कि उसकी बाहर की जो लेयर होती है, भित्ति होती है, वो पतली होती है और अंदर की मोटी होती है। समझ में आ गई बात? जैसे कुछ इस प्रकार से, अंदर से भित्ति मोटी और बाहर से पतली, ठीक है। जैसे आप, आपने बैलून का यूज किया होगा, बैलून हम यूज में लेते रहते हैं, ठीक है, पार्टी वगैरह में, बर्थडे पर, ठीक है। हाँ, अरे बैलून नहीं देखा क्या? अगर ऐसा डिफेक्ट बैलून आपके पास आ जाए जो एक तरफ से मोटा है, कभी कभी हो जाता है एक तरफ से मोटी परत आ जाती है, एक तरफ से पतली परत आ जाती है बैलून के अंदर। जैसे मान लो बैलून आपके पास आया और एक तरफ से मोटी परत आ गई, डिफेक्ट आ गया। अब आप उसको फुलाओ, फुलाने के लिए वैसे मशीन होती है लेकिन आप मुंह से फुला लो, ठीक है। आप उसको फुलाओ, व्हाट विल हैपन, क्या होगा? फूल जाएगा, ऑब्वियसली फूलेगा। शेप कैसी होगी?
देखो अंदाजा लगाओ आप, जैसे उसको फुलाओगे ना आप, तो जिस साइड में जो मोटा है उस टाइम उस साइड में वो बैंड हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? अगर दो बैलून लूं मैं ऐसे और दोनों अंदर की तरफ से मोटे हैं और दोनों को एक साथ फुलाया जाए तो वो दोनों बैंड हो जाएंगे और एक पोर सा बन जाएगा। समझ में आ रही है बात? कुछ ऐसा ही यहां पर हो रहा है। ये अंदर की जो वाल है वो मोटी है और बाहर की पतली है। जैसे इसके अंदर जल जाता है तो ये फूलती हैं, फूलती हैं तो मोटी वाली जो सतह होती है वहां से वो बैंड हो जाती है ऐसे और रंध्र खुल जाता है, और जब जल की हानि हो जाती है तो रंध्र बंद हो जाता है। क्लियर आ गई बात समझ में? समझ में आया? इसको आप पढ़ लो फटाफट। रंध्र ऐसी संरचनाएं हैं जो पत्तियों की बाह्य त्वचा पर होते हैं। रंध्र वाष्पोत्सर्जन तथा गैसों के विनिमय को नियमित करते हैं। प्रत्येक रंध्र में दो सेम के आकार की कोशिकाएं होती है जिन्हें आप द्वार कोशिकाएं कहते हैं। घास द्वार कोशिकाओं में डमलाकार होती है। द्वार कोशिका की बाहरी भित्ति पतली तथा आंतरिक भित्ति मोटी होती है। द्वार कोशिकाओं में क्लोरोप्लास्ट भी होता है। यह रंध्र के खुलते तथा बंद होने के क्रम को नियमित करता है। क्लोरोप्लास्ट भी काम आता है यहाँ पे। कभी कभी कुछ बाह्य त्वचीय कोशिकाएं जो रंध्र के आसपास होती हैं उनकी आकृति तथा माप तथा पदार्थों में विशेषता आ जाती है। इन कोशिकाओं को हम क्या कह देते हैं फिर? सहायक कोशिकाएं। इस प्रकार रंध्रीय छिद्र, द्वार कोशिकाएं तथा सहायक कोशिकाएं तीन हो गई, तीनों मिलकर रंध्री तंत्र कहलाती है। प्रश्न नोट करें, रंध्री तंत्र क्या है? रंध्री तंत्र क्या है? आगे चलते हैं, ठीक है। ये मैंने आपको समझा दिया अभी अभी आपको, ठीक है, अच्छे से समझ में आया, कोई दिक्कत? चलो अब हम बात करते हैं मूल रोम की। तो मूल रोम की मैंने जैसे ही बात की तो मूल रोम जो होते हैं वो एक ही सेल के बने हुए होते हैं। ऐसे नहीं मूल रोम के अंदर रोम की सेल अलग है और नीचे की सेल अलग है, एक ही होती है। और मूल रोम का जो जो मेन काम होता है वो यही होता है कि वो जल तथा खनिज पदार्थों का अवशोषण करते हैं और जाइलम तक पहुंचाते रहते हैं। तो मूल रोम आप कहाँ पाए जाएंगे? मूल बोल रहा है, रोम बोल रहा है, मूल के ऊपर यानी जड़ के ऊपर पाए जाएंगे। छोटे छोटे से बाल होते हैं, उनको आप क्या कहोगे? मूल रोम। बाह्य त्वचा की कोशिकाओं पर अनेक रोम पाए जाते हैं, इन्हें मूल रोम कहते हैं। ये बाह्य त्वचा की कोशिकाओं पर एक कोशिकीय दीर्घीकरण स्वरूप है, एक ही कोशिका है, ध्यान रखना, जो जल तथा खनिज लवणों के अवशोषण में सहायक है। प्रश्न लिखें, मूल रोम का कार्य क्या है? तने पर पाए जाने वाले ये बाह्य त्वचीय रोम त्वचा रोम, बिल्कुल। एक और प्रश्न नोट करें, त्वचा रोम क्या है? अगर आपसे कोई पूछ ले तो, तो आप क्या बताओगे? त्वचा रोम की अगर बात आए तो क्या बताओगे कि बाह्य तने की बाह्य त्वचा पर जो रोम पाए जाते हैं उनको त्वचा रोम कहते हैं। क्या कहते हैं? अब प्रश्न ये था कि मूल रोम एक कोशिकीय दीर्घीकरण से बनते हैं। अब आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि ऐसी कोशिकाएं बताइए जहां पर मूल रोम बहुकोशिकीय होते हैं, तो प्ररोह भाग में कहां पर? प्रश्न नोट करें बना के, प्ररोह तंत्र में त्वचा रोम कैसे होते हैं? बहुकोशिक होते हैं एक तरीके से। त्वचा के जो रोम होते हैं वो कैसे होते हैं? बहुकोशिक। ये शाखित अशाखित तथा कोमल नरम हो सकते हैं। आगे अगर हम बात करें तो आपका ये यहाँ तक का आज कंप्लीट होता है। कल हम ग्राउंड टिश्यू की बात करेंगे, भ्रूण ऊतकों की बात करेंगे। मेरे ख्याल से टॉपिक समझ में आ गया, कोई दिक्कत? Okay, thank you.